नमश्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है क्या सुभा उठने के बाद आपको भी छीक आती है? अगर हाँ तो मेडिकल साइंस में इस समस्या को एलर्जी ग्राइनाइटिस कहा जाता है अचानक मौसम बजलने और धूल, नमी, पेंट, स्प्रे या पॉल्यूशिन की वज़ा से एलर्जी ग्राइनाइटिस की समस्या होती है ऐसे में कुछ बातों का ध्यान में रखकर इस समस्या से चुटकारा पाया जा सकता है तो आईए जानते हैं माज इस वीडियो में कि क्यूं सुबा उठते ही च्छीक आती है च्छीक आने की वज़ा हवा में मौजूद धूल के कर्ण और खतरनाग तत्व अक्स सांस के साथ शरीर के अंदर जाते हैं हमारी नाग इन खतरनाग तत्व को शरीर के अंदर जाने से रोगती है लेकिन फिर भी जब कभी तत्व शरीर के अंदर पहुच जाते हैं तो शरीर रियक्शन करता है जिससे चीक आने लगती है कई बार मौसम के अचानक से बदन ले ठंड के बढ़ जाने परफ्यूम, सिग्रेट के धुएं जैसी तेज महक वली चीजों की वज़ा से भी छीक आने लगती है इस तरह पाएं छुटकारा एलर्जिक राइनाइटिस की समस्या हो जाने पर हलका भोजन करने की आतर डाले खाने में सेंधा नमक का इस्तमाल करे हमेशा गुनगुना पानी पीने की कोशिश करे दस से बारा तुलसी के पत्ते एक चोथाई चमच काली मिर्ज पाउडर देट चमच कसा हुआ अधरक और आधा चमच वाइन रूट पाउडर को एक कप पानी के साथ धीमी आच पर उबाले जब ये पानी उबलने के बाद करीब आधा रह जाए तब इसे चान कर पी ले रोजाना सुभा और शाम के वक्त गुनगुने पानी के साथ पीने से इस समस्य में तेजी से आराम मिलने लगेगा आधा चमच हल्दी और स्वाद के हिसाब से सेंधा नमक को एक कप गुनगुने पानी में मिला कर पीने से भी इस दिक्कत में तेजी से आराम मिलने लगता है हल्दी में मौजूद एंटी एलर्जिक, एंटी इंफ्लिमेंटरी और एंटी बैक्टीरियल गुनग वाले तत्व राइनाइटिस से छुटकार दिलाने में मददकार हो सकते हैं एक चमच शहद में धोड़ा सा आमना पाउडर मिला कर दिन में दो टाइम ले इसके अलावा पुदीना के पत्ते से बनी चाय पीने से भी इस समस्य हमें काफी आराम मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमें सेक्षिन में ज़रूर बताएगा वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा